मैं हूँ अमीश देव गन्ट और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोचमन कारिकरम ये देश है मारा पीडिये के आगे आगे आपको लगता है हिंदुत्व का दाओ फेल हो गया ये तो सब के लिए आप बाठ क्यों रहे हैं यही दिक्कत है कि भारती जन्ता पाठी पूरे समय चुनाव में किस पर बात करते हैं मंगर्सुत पर बात की जो पहली फेल हुआ दूसरी फेल हुआ तीसरा चुनाव लड़ा तो तीसरी फेल हुआ कहता है कि मैं पास हो गया यह देश है हमारा अमीश देवगन के साथ नमस्कार विववस मैं हूँ अमीश देवगन और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोस्व मंत कारिकरम यह देश है मारा देश के राजनेतिक इतिहास में शायद यह पहली बार हुआ होगा कि एक गडबंदन या यू कहे कि प्री पोल अलाइंस ने को जनता ने सरकार बनाने का मेंडेट दिया इसके बाब जूद समुचा का समुचा विफक्ष कई दिनों तक नरेटिव बनाने में जुटा रहा कि नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए उस घडबंदन के नेता नरंद मोदी को इस्तीफा दे देना चाहिए एंडिये घडबंदन तूट जाएग सरकार नहीं चल पाएगी ये ब्रम फैलाने की भी भरपूर कोशिश की गई लेकिन इन तमाम सियासी वेवधान के बीच मोदी सरकार के 3.0 की तस्वीर देश के सामने साफ हो गई नितीश कुमार से लेकर चंदरबाबू नाइडू तक एंडिये के तमाम सहयोगी दलों ने खुल कर कह दिया कि उन्हें प्रधान मंत्री नरेंद मोदी की लीडर्शिप पर अटूस अटूट विश्वास है भरोसा है और इसके बाद प्यम मोदी ने भी विपक्ष के खिलाफ खुल कर बैटिंग की और कहा मुझे लगा था कि चुनावी नतीजो के बाद विपक्ष क की अर्थी विपक्ष इवियम की अर्थी निकालेगा लेकिन चार जून की शाम होते होते इनके मूपर ताले लग गए पीम मोदी ने ये भी कहा कि इंडिया गठबंदन के लोग पहले धीरे धीरे डूब रहे थे लेकिन अब और तेजी से डूबने वाले हैं लेकिन आज क पीछे पीडे का एक बड़ा फैक्टर काम कर गया आकिर महराश से लेकर पश्यम बंगाल तक बीजेपी उमीद के मुताबिक नतीजे क्यों नहीं हासिल कर पाई इन तमाम सवालों पर भी चर्चा आवश्यक है तो आज इसी मुद्दे पर जनता जनार्दन के बीच होगी द मुझे बताओ कि EVM जिन्दा है कि मढ़ गया है लगा साओ इवियम को गाली देना लेकिन चार जिन शाम आते आते उनको ताने लग गए EVM नहीं को चुप कर दिया इलेक्षन कमिशन के काम में रुकावात आए इसके लिए सुप्रिम कौर्ट के दर्वाजे खट-खटाएगे और नरिंद्र मोदी ने आज इस तरफ अपने कदम बढ़ा दिये स्रीमान नरिंद्र मोदी जी के नाम का प्रस्ताव रखा है इसका मैं मन से समर्षन करता हूँ मैं आपका अविनंद्र करता हूँ और आपके नित्रत में सब लोग काम करेंगे इस दोरान प्रधान मंत्री मोदी ने विपक्ष पर जम कर प्रहार किया जोजना बच तरीके से देश को हिंसा की आग में जोकने क्या भाशा बयां प्रिये जाए यहां इपट्टे होना यहां पहुंच रहा यहां कर रहा देश के लोगों को बाट्टे का प्रयास किया अरे चुनावे के ऐसा लोकोत सब होता है कि जादा से जादा लोगों को हम जोड़े तोरने के लिए नहीं होता है और आपने देखा दो दिन कैसा चला जैसे हम तो हार चुके हैं लेकिन देश वासी जानते हैं कि न हम हारे थे न हम हारे हैं हम विजय को पचाना जानते हैं उधर चुनाव के नतीजों पर अभी भी माथा पच्ची जारी है आरूप है कि प्लैनिंग के तहट हिंदूओं को जातियों में बाटा गया और मुस्लिमों को एक जुट रहकर एक मुष्ट वोट देने को कहा गया एक साथ होके वोटों का जहाँ पारो क्योंकि हम विज़ वोटों का जहाँ कर सकते हैं और इस संधी सरकार को बढाने काउं कर सकते हैं एलेक्शन में कंडिडेट नहीं देखा जा सकता एलेक्शन में आपको दिल्ली सरकार को देखना होगा लेकिन आज का सबसे बड़ा सवाल ये है कि 2024 का जनादेश क्या संदेश लेकर आया है और सवाल ये भी कि 2024 के बाद से देश की सियासत की दशा और दिशा क्या होने वाली है तो 2024 में नरेंद मोदी की वापसी हो रही है लेकिन बहस के मुद्ध क्या है क्या पीडिये के आगे हिंदुत्प का दाओं फेल हो गया है ये बड़ा सवाल है आज का और ये बहस का मुद्ध है वोट जिहाद की अपील चुनाव का टर्निंग पॉइंट बनी क्या इस चुनाव के अंदर और मोदी थी पॉइंटों में करे और बड़े फैस्ट ले क्या जारी रहेंगे और चौथा बड़ा मुद्धा नतीजों के बाद क्या इवियम की अर्थी निकलने से बच गई जो प्रधानमंती नरे नवोदी ने बोला क्योंकि हाई इवियम बाई इवियम बार बार इवियम पे जो ठीक रा फोड़ा जा रहा था शायद वो अब टाटा बाई बाई हो जाएगा और मेरे साथ बात करने के लिए बड़े प्रभावी लोग हैं इनकी पार्टी को एक बड़ा बड़ा लाब मिला है उत्तर पदेश के लोकसबा चुनाव के अंदर विवेक शिर्वास्तव है नेता लेफ्ट के और मेरे साथ स्वावी धिपांकर भी है अध्यात्मिक गुरू है उनका भी अभिनंदन है तो सबसे पहले डॉक्टर भधरिया शुरुवात आप भी से कर लेते हैं तो पीडिये के आगे आपको लगता है हिंदुत्प का दाओ फेल हो गया तीके हम समाजबादी लोग हमेशा से समाज में जो लोग रह रहे हैं उनकी चिंता करते हैं समाज के अंदर में युवा है छात्र है महलाएं हैं किसान है आम आदमी है और वो परिशानी उस किस बात से होती है उनको परिशानी होती है महंगाई से बेरोजगारी से समाजिक नियाए से और हमने उसके उपर काम किया हमने का PDA हमारा है और हम समाज के अंदर में समाजिक नियाए की बात करेंगे और उनको रोजगार दिलाने की बात करेंगे हम इसक नासिक में भी हम जीते अयोद्या में भी हम जीते यह समाजवादी के इसलिए जीती है इंडिया गडबंधन क्योंकि वो भगवान प्रभू समझ गए हैं कि यही वो लोग हैं जो हमारे बच्चों बच्चियों के हक की लाई लड़ रहे हैं आपके राहे में हिंदुत वो हार गया पीडिया जीत गया मेरी राय में हिंदुत की बात को फिर आपने उ हिंदुत और मुस्लिम इस पे आ गए मैं तो मुस्लिम के लिए यही दिक्कत है कि भारती हैまだ ब वर्ट भॉर अपल इस फह थो सब्सक्राइब ऐसकर भीнятьiking मैं शनना अपने जनता के मुद्धा वोड नी मागा जनता ने आपको नकार दिया जीता है चुकि पीडिया समाज इक नियाई की बात करता है पीडिया की मतलब आप इंडिया लाइंस की टोटल सी 234 और बीजेपी की किती सीट से टोटल पीजेपी की सी 240 तो जीता कौन है प्रधान मंत्री ने बड़ी बात बोली मैं पढ़के सुना देता हूं जो प्रधान मंत्री ने बोला ना हम हारे थे ना हम हारे है लेकिन जीत पचाना हमें आता है प्रधान मंत्री ने ये बोला हमारी जीत की कोक से उनमात पैदा नहीं होता हारे वे लोगों का उपहास होड़ाना हमारे संसकार में नहीं है बीते पांच दिन, बीते चार दिन से ऐसा लग रहा है कि NDA तो हार गया है चुनाव और इंडिया आलाइस चुनाव जीत गया है यह सवाल में आप दोनों से हैं, दोनों इंडिया पार्टनर से हैं पहले शेजाद पुनवाला आप देखे, मैं उस माती का विख्ष नहीं जिसे नदियोंने सीचा है बंजर माती में पलकर भी मैंने म्रत्यू से जीवन को खीचा है और मैं रेत में नहीं बलकि पत्थर पर वो लकीर बन चुका हूँ चाहे जितना भी प्रयास कर ले यह, यह मोधी को नहीं रोक पाए और एक साथ आने के बाद भी ये ठक चके हैं अब बोलते हैं कि हम NDA India कर रहे हैं पर ये जब से एक साथ आया हैं उसके बाद इंडी-ईंडी बोलना बंद कर दिया है एलोपी का नाम घोशित करते हैं कॉंगर्स पार्टी वाले कहते हैं कि राहुल गांदी एलोपी होंगे अखिलेश अखिलेश को भूल जाइए अच्छा इनकी इंडिया लाइंस की मीटिंग में ना उद्धर ठाकरे पहुंचे हैं और बता दीजे अनुराग भदोरिया जी चलिए अच्छा है कि अब मूदी है तो मुमकिन है जो लोग राम मंदिर को कल तक बेकार बोल रहे थे मायूस महसूस करता है और जो हर बार फेल होता है उसे पासिंग मार्ग में मिलते हैं तो वो इतना रहा है तो मैं कह सकता हूं कि छोटी उडानों पर घमंड वो करते हैं जिन परिंदों को खुला आसमान नहीं भाता हमारे लिए तो खुला आसमान था हमने क्वाईश की 400 की ह भाउमत पा चुके हैं पर उस जिनका भाउमत नहीं आई है अखिले जी ने कहा 79 मिली 37 मतलब 42 नहीं मिला क्वान आ रहा बीजेपी 17 अच्छा वा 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 क्या 22 टीटे आई है हमारी सेटी साइए और डंक की शुरूडेंट से वो रूल्स मानते ही नहीं है इसलिए इसलिए अच्छा इन्हों ने बात की कि सामाजिक न्याहे के लिए हम लग लड़ाए लड़ा है आपको पता है कि ये तमिल नाडू में हमारा दस फीसद वोट बनने के बावजूद भी एक बकरी के गले पर अन्ना मलाई की तस्वीर डाल कर उसका कतल कर दिया गया एक बेजुबान बकरी को मारने वाले आईए हम साम लगा कि गर्दन काटना वो तस्वीर इससे में मैं चाहता हूँ जब दिखाई जाए वीडियो वाल पर वो तस्वीर और हमारे वीवेस को भी दिखाई जाए मतलब क्या मतलब क्या दिखाने की कोशिश है ये सिंबॉलिज्म गलत था ये गलत था इस तरह की चीज़े हमारे प्रजात अंतर में नहीं होनी चाहिए तो इंडिया राइंस के एक भी ने तरह ने ट्वीट क्यों नहीं करा इस बिल्कुल गलत है लेकिन उसके बाद भी आप देखिए वो इतने अनपॉपुलर हैं कि पूरे तमिल नाडू के अंदर एक बीसी तस्वीर जो चुनाप जीतने आज कहां खड़े हैं बीजेपी कहां खड़ी है तमिल लाडू में क्या हुआ चुनाफ तो आप भी हरे हैं आप लोग भी हरे हैं तो किसने किस में जाना जा रहा हूं आपके नेता की गर्दन को आगे रखके मक्री को काटा है कौन है किसी तरह का हरें इंडिया से जोड़ दो गए अरे यह वो लोग हैं इंडिया से ने इंडिया से बतागा इस तरह करता है यह अने वाले डालते डालते खुल आए अब मुझे तो बार बार देखिए कहते हैं कि कई बार कोई बात जुमाँ पर आ जाती है अप कहना नहीं चाते लेकिन यह भी एंडिया की बात करने लगे है अबी वो उन्होंने गलती से एंडिया बोल दिया लेकिन पॉइंट यह है कि इस स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स जिसमें साहरनपुर में हमने देखा किस तरह का हुर्दंग मचा हमने देखा कि अन्ना मर्राई की तस्वीर लगा कर बकरी की घरदन काटी जा रही है यह narrative क्या है और प्रधान मंतिरी ने बोला कि हमें जीत पचाना आता है यह महबत की दुकान चलाने वालों का असली चेहरा बेनकाब कर रहा है जो महबत की दुकान भारत जोडो यात्रा यह सब करके निकले थे उनके चेहरे से नकाब उतरने की यह कोशिश आज महब्वत की दुफान चलाने वाला जो नफरत के बाजार को मिटाने वाला था खामोश मैटा है इंदुस्तान में जो पहली फेल हुआ दूसरी फेल हुआ तीसरा चुनाव लड़ा तो तीसरी फेल हुआ कहता है कि मैं पास हो गया हूँ 99 नंबर आ गए मुझे 338 सीट समाम एलाइंस के दल 292 गए ठीक है ये बात सही है कि हमने 400 काकडा रखा था जीवन में लक्ष महान रखने चाहिए उचाईयां महान चड़नी की रखने चाहिए नहीं चड़पाई कोई बात नहीं हिंदुस्तान कभी न कभी वह उचाई देगा अगर काम अच्छा बहतर कर का रहेगा जेहाद का सब्द उगुंचता रहेगा तो इसका जवाब भी बहुत अच्छी तरीके से बहुत रहेगा भारत जोडने वाला व्यक्ति आखिर खामोश क्यों है कद्या कुमारी से लेकर करके कश्मीर तक का सेक्लोजम का सारा सूर्मा चुप क्यों बैठा हुआ ह क्योंकि अन्ना मालाई एक संगरसील व्यक्ति हैं अब मैं रुक करता हूँ आपका स्वामी जी स्वामी जी पीडिये के आगे हिंदुत्र का दाओ फेल हो गया क्या आपको लगता है कि अयोद्या हार गई भारतियनता पार्टी तो बचा क्या तो इसका मतलब राम मंदिर त काम करें मेरी यही शुक कामना है मैं पहला शब्द अन्ना मलाई पर कहना चाहता हूँ ता दिल दोगा देखकर वह व्यक्ति भी समाज के बीच में था जोड रहा था भले ही हमसे उत्तर परदेश से बहुत दूर है मगर वाके ही अन्ना मलाई को लेकर के मुझे अच्छे श तो मुझे दिनकर की वह पंक्ति याद आती है गुना उनके भी लिखे जाएंगे जो तठस्त और मोन रहे अब मैं बात कहना चाहता हूँ अपनी बात करें पहली बार बोल रहे हैं अयोध्या की जहां तक लोग चर्चा कर रहे हैं क्या योध्या हरे नीसंद है मैं समस्ता ह कि पी-एम चुनाव नहीं आ रहे है योध्या का चुनाव हरा है जातियों में बटा हुआ हिंदू समाच मैंने एक पॉलिटिकल लिडर का भयान सुना कहते हैं कि वोट जहाद करो एक मोलाना कहते हैं कि केंडिडेट मत देखो सिर्फ एक मुश्त होकर वोट डालो डालिये सर जैसा डालना है सो डालिये मगर फिर इन लोगों को क्यूं बाट रहे हो जाड गुजर बनिया याद ब्रामड बनिया इन्हें क्यूं बतारो अरे जाती होती तो लिए फिल को धेना ठीखाँ वह पहली बार बोल रहे है अमीर मेरा मानना सिर्फ इतना है पिछले 600 दिनों से मैं आप से बात कर रहा हूँ पिछले 600 दिनों से मैंने मात्र इतना किया 70-80 लाग लोगों को जोड़ा और कहा कि जातियों में ना बटकर आप युनाइट रहें, एक रहें, सनात्मी रहें क्या सनात्मी होना गुना है गुना है उनको जोड़ा, सबाब बोड़ दे दिया मुझे आज जीवन में पहली बारे एहसास हुआ इस बात का कि चार लोग 40 बाते और 400 अफवा है कितनों पर ध्यान दोगे पार्थ अपना लक्षे देखो और अपना लक्षे बहुत क्लियर है अगर आप सबको कहते हो के जातियों में ना बटकर एक हो और सब समान रूप से जीएं, सबको समान अधिकार हो तो वो हमारे भाईयों की नजरों में बुना है अगर आप कहें के उच नीच कीजे, छोटा बड़ा कीजे वो आपके लिए सही है अरे जब जोडने की बात कर रहा हूँ, जोडने में तो एक हो यार अमीश बाबू, भगवान कृष्ण ने कहा था कि किसी भी क्रांतिकारी विचार को पूर्ण होने में टाइम लगता है शुरू में लोग ऐसा ही करते हैं अपमानित ही करते हैं और कल को जब इस विचार का ताफ होगा तो इन जैसे लोगों का हीम पिकल जाएगा नासिक पिकल जाएगा, यह मात्र नसीफ हारवार होजाए अब बड़ी बात पर दो दो शेदाद पुनवला शेदाद पुनवला शेदाद पुनवला पहले तो पहले उनको जवाब देने ज्याएगा, विवेक जै में जवाब देना जहाएगा जवाब देना वशाँ कि देश के हिंदू ने नकारा आपको आपके भगवाधारियों को नकारा और हंग पार्लियमेंट है ये चीक पार्लियमेंट में कोई नहीं जितना है फिर मैं अपने जवाब परारम करें ने मैं तो पांते बारम ने दोप के साथ वैठूगा आप दोनों की सहमती हो किसी विषय पर तो 30 सकंड बोल दू कि आप चिखेंगे चिलाएंगे ने आप बाहर जाने का ड्रामा तो परिए एक बात मजा आएगा देखने में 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 जंता ने आपको जेन्यू कैंटी छोड़कर बाहर कर दिया है ने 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 आपको लेफ्ट ने क सबसे पहले तो समाजवादी और वाम पंथी अयोध्या की चिंता करने लगे यही बड़ी उपलब्दी है पर सुनिया बीच में मत बूलिए मुझे बताइए कि ओडिशा में पूरी है कहां कौन जीता वहां पर मध्यप्रदेश में अज्जयन महाकाल है कौन जीता वहां प और बताइए हिमाचल में देगुमिय कोन जीता वहां पर बताइए बताएंगे नहीं और मैं आपसे अखरी विच्ट पर जवाब नहीं देंगे और मैं इससे बशावज पूछा चाता हूँ अब आसाम में भी जीते हम वहां पर जीते वहां पर कमाख्या देवी का मंदिर ह पर उन्तों मैं पूछा जाता हूँ इन्से इन्होंने कहा रहे हैं ये वो लोग है जो कहते हैं धर्म हफीम है अब बताइए समाजवादी प्रश्ट भूमी के नेता राम मंदिर को बेकार बोलते हैं राम गोपाल यादव बताइए सहमत है अब पबलिक ने इने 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 बोला गया वोट का जिहाद करो लोग तंतर में वोट की जो होता है वही मैंडियट होता है तो इनके नेताओं ने जो बोला रहे यानि राम कुपाल दोला कि거든 लाम राम मंदिल का नक्षा बैकर है तो पबलिक ने तो एक्सेब्ट कर लिया ना कि अनको को पसंद है उनको ये मुद्रय पसंद है क्तम बाद हो गई उनिये उनिये finally बीजेपी तो युद्रया हारी गई नीची जिज चित गए और 37 सीट जीद गए तो इसका मतलब की पूरा का पूरा हिंदू समाज आ गया और जिस लोगों जिता है और जिस लोगों जिता है जो समाज आपनी हारता है अगा पीक का अगा निपनी कमाल की एक था है हम सावेक हैं कमाल की बात करें यह हिंदूस्तान है हिंदूस्तान है और जिकने करें और तो आपने बोला कि बीजेपी नहीं हरा दिया यह कहते हैं कि हम सब जगे हार गये पता है आपको कॉंगर्स पार्टी को 14 राज्यों में जीरो सीट मिली है सोला राज्यों में ऊंका वोट्य कम हुआ है हम अरू नाचल में जीते आंद्र में हमारी सरकार पहली बार वहां पर अंडीय की सर्कार बड़ेभर इस वरी I help तो बाइक वोट करें बाइक है लोट करो पहले मोदी सरकार बन रही है हमारी सरकार जो सिकने बढ़ने की खिए तो न्दीए की आगा में तो चुनाओ लड़ रहे थे तो कहते थे साहब मोधी सरकार, भाजपा सरकार, मोधी सरकार, एंडिया का नामी नहीं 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 है इंडिया की सरकार, भाजपा सरकार, किसना में नहीं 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 है को छोड़िए के अभी क्या हुआ अभी अनुराग बजोरिया साब ने क्या करा उन्हें की सरकार पर ताली बजा दी जबकि इंडिया अलाइस के यह इंडिया सरकार बंदे पर ताली बजा रहे हैं मतलब कमाल हो गया है इंडिया सरकार बंदे पर ताली बजा रहे हैं मेरा क्या पॉइंट है कि जो सोशल मीडिया पर जब हम पॉलिटिकल कैंपेइनिंग करता है तो बहुत सारी चीजे होती है और पोजिशन पार्टी एक बहुत बड़ा यूट्यूबर है उसकी वीडियो को कहीं ने कहीं पर्शमदार वो जोड़ सोरस से जुड़े हुएं कहीं न कहीं जो की इंटरनाशनल लेवल पे हंड़ेट करोड रुपीस हंड़ेट करोड डॉलर दे रहे हैं कि जितने भी पार्टी जो की देश के लिए काम कर रही है उनको हटा दिया जाए ओके यह आपका कहना है आपका सर राहूल गांधी जी ने एक प्रेस कांफरेंस में यह चीज बोली थी कि इस बार 295 सीट आने वाली है तो वो 295 सीट कहां है जीती तो बीजेपी सरकार पॉइंट यह है कि देखे एक नरेटिव बिल्डिंग होती है और नरेटिव बिल्डिंग में कि एंडिय के अगर शासन आएगा मोदी का अगर शासन आएगा तो आप लोग तो यानि भारती जनता पार्टी और उनके नितित वाली पार्टी आरक्षन को समाप्त कर देगी यह नरेटिव को आगे बढ़ाया गया जिसका खम्याजा उत्ते प्रदेश चले के महराष्ट में हुआ दूसरा पार्टी जनता पार्टी की सरकार ने जो लंबे समय से महीला आरक्षन विधयक लंबित पड़ा था कॉंग्रेस उसको तरह तरह की पेच में फसा के रखती थी और समाजवादी पार्टी तो चाती ही नहीं थी कि महीला आरक्षन विधयक पास हो तो भार्टी जनता पाटी ने इस देश की तमाम महिलाओं के लिए 33 प्रतिशत आरक्षन संसद विधान सभा में जाने के लिए दिया तो जो पाटियां आरक्षन दे रही हो वो पाटियां आरक्षन कैसे खत्म कर सकती है पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट है इस बच्ची का एक सवाल है कि कॉं कॉंग्रेस की सरकार हिमाचल प्रदेश में है कॉंग्रेस की सरकार करनातक में है कॉंग्रेस की सरकार तेलंगाना में है मैं पूछना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी से कब वहां आती पूइट यह बहुत बढ़ी है पॉइंट है विवेक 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 इसका बात का रहे यानि पीडिया का जो फॉर्मूला था उसमें आप कामियाब रहे जिस पे पिछला दलत और अलब संक्यत थी और हिंदुओं को डिवाइड करने में कामियाब रहे तीर्थ्थलों के नाम स्वामी जी को बताए रामेश और रम वहां भी पीडिया था चित्रकूट भग्वान राम की पूपी वहां भी पीडिया था नहीं डेवल्पमेंट की बाप थी मैं अयोध्या गया वारण असी आपके चैनल के माध्यम से गया उसके पहले 7-8 में जिलो में पूरी उत्रप्रदेश के गूम करके आया अगर आप बाहर के बिजनसमेन को ला करके आयोध्या की दुकानों के ठेके दे दोगे वारनसी के ट्रॉलर्स दे दोगे और लोकल्स को जॉब्स नहीं मिलेंगी चार-पास किलोमीटर में दुकाने तोरोगे हाईवे बनाने के लिए और आयोध्या के नागरे को मुआज़ा नहीं मिलेगा तो वो आपके खिलाफ वोट करेगा एक सिकेट अब मेरा पॉइंट आपके विक्तवे को सुना आपकी लॉजिकल बात है लेकिन एक बात ये भी तो सच है कि एक तरफ अपील करी जा रही थी जो नौमानी साप ने अपील करी महाराश्टर के अंदर और जो एक नेतरी ने अपील करी उत्तरप्रदेश के अंदर की वोट जिहाद होना चाहिए एक तरफ तो आप अपील करें कि एकमुष्थ होके आप वोट डालिये यही आपी के अलाइस पार्टनर्स के लिए और दूसरी तरफ कहरें कि आप पिछडा, दलित, ठाकुर, भ्रमन, सैनी, शाक्या, मौर्या, बनिया इन सब में डिवाइड होके वोट डालिये वोट ने करेंगे उत्तर प्रदेश में एक वर्ग नाजाज है वोट ने करेंगा, राजबर नाजाज है इसलिए वोट ने करेंगा इसी चुनाब में कहा गया और दूसरी तरफ इसी उत्तर वर्देश के चुनाव में कहा जा रहा था कि कैंडिडेट मैंडिडेट मत दे किये लेकिन देखिये मोदी को कौन हरा सकता है इसलिए वहाँ पर तो फोट जिहाद हो और दूसरी तरफ मतलब एक जगा मत काटो एक जगा में भी सौजगा काटो एक जगा में भी सौजगा काटो और फिर अपनी पॉलिटिकल गेम बना दो उस पे क्या कहाना चाते है पहली चीज़ देखिए यह हुआ की नहीं हुआ आप सुरिए बहुत कुछ हुआ इस चुनाओं के अंदर हैदराबाद में ओऐसी सहाब के सामने जो मादवी लता जी जिनका आपने भी इंटरिव्यू लिया था जब वो खड़ी थी तो मस्जित को इशारा करके तीर चलाई ये भी हुआ था ऐसी बहुत सी बाते हुई थी लेकिन ये चीज़ें रेटरिक में होती हैं करनाटक में एक पूरे के पूरे सिस्टम ने काम किया घर घर जाकर के जमातों ने काम किया एक मरा हुआ शब्द आपने उनके विरोध में बोलते सुना आपने लोगों को जोडने का काम किया तो भगवा भगवाधारी पचास चीज सनातन का सनातन का उन्मूलन हमारा गटबंदनी सनातन के खात्मे के लिए हुआ हमें आपकी राजनिती से कोई तालूक नहीं सर बहुत अच्छे लेकिन आप तो भिशे मंगते रहे इन सब चीजों लेट मी कंप्लीट दादा जी आप खूब अपनी राजनिती कीजें में कोई तालूक नहीं अगर बात सनातन पर और भगवा पर आएगी मैं तो जीवन तो खड़ा हूं मरे वे साधू भी बोलेंगे याद रखना लेकिन लाब क्या हुआ लाब क्या हुआ मैं जानता हूं मुझे क्या आपके सनातन में शंक्राचारिया है जिनों ने कहा कि राम मंदिर रोचक क्या जानते हैं पुर्जे शोर करते हैं मशीन के खराब होने पर जुबान शोर करती है अकल के खराब तरक दीजेंगे तो आप तो बहुत है याद याद विद्वे आप ने शंक्राचारिया का अपनान किया वोट के लिए किया यह क्या तरीका यह चोड़ दो रहा है क्या हो गया है अमीज बावु पानी पुनी दो नस फाड़ लेंगे अपनी यह नस फाड़ लेंगे यह आज देख रहे हो यार हो गया जो होना है अगला आदमी मुझसे वो व्यक्ति इस बारे में चर्चा कर रहा है जिसे धरम का देह नहीं पता है और यह जब आपका जब आपका जब आपका करके लोगों को बहका आया वह मुझे यह कहे कि मैं क्या बोलू आद्यात्म पर इतना सा शर्म बचा है आप हिंदू बेल्ट में हार गए यह बार बर का जा रहा है जिसके लिए आपने बहुत कुछ करा उस बेल्ट में आप हार गए इस तरह करो हम हिंदू मुसलिम की बात आने करते से इसलिए प्लीज यह बखकात कई करा ईचकर तरह को एक सरकार के झेल ने तब इन्होंने कंडेंडब मंने उसका सेलिब्रेशन किया यह शंणकर अचार्य के मित्र बंगा जब द्वारका जी में प्रधानमंती नरेंदर मोदी जी आराधना करने गए थे और यदुवन्शियों को तो उसके जावगे होना चाहिए तो उसको नौतन की और ड्रामा कहा गया मुझे बताई है दोपी तहन के मस्जिद में इफ्तार में जाते हैं तब कामरे ठीक होता है और द्वारका में अगर कोई चलागे है यह यदुवन्शि देख रहे है यदुवन्शि पाखिया वो नहीं बोल रहे है आप चाहिए और मैसे वितना पूछना जाता हो देखे अब आपने नेरेटिव सुना बीजेपी हारी उत्तरप्रदेश में बीजेपी हारी मालास्ट कि इसलाम की हार बोलेंगे इसलाम की हार बोलने की आपकात नहीं है आपकार ने पूछा कि ये पतका आपने डाला है और मैंने बोला नहीं किसी ने डाल दिया तो मैंने स्विकाल लिया वरना मेरी विचारधारा इससे अगए ये उनका वीडियो है अब बताए कि ये विचारधारा रहे है तो चीटे अनुराग बनिया प्रस्ट निये है अनुराग मेरा प्रश्ट निये है देखे हिंदु हरा हिंदुत हरा इस बात लेकिन एविएम तो फाइनली जीत गई अब इविएम के अर्थी तो नहीं निकालेंगे चार गंदो बर मैं बोलनू बताईए अब बोलनू सवाल सवाल देखिए मैं मुझे दीजेगा च्वाब देखिए इन्हों ने बोला कि एंडिये सरकार मैंने का ताली वजाओ कि हम लोग उसमें कामा कामयाव हुए कि भारती जनता पार्टियों का एसा पास हुआ कि बीजेपी की सरकार नहीं है एंडिये की सरकार है तो उसका परस्प्सन मत बदलिए दूसरा आपने कहा कि देश के अंदर में हम कह रहें कि हम अध्या जीते बार बार कह रहें हिंदू हार गया अरे प्रभू हम तो बोली नहीं हम तो जब से आए तो अपसी यह संसकार कर दिया गया पिट्रोल डालके हमने आवाज उठाई सरकार चुप रहें अपने उन्निस में उठाई जनता को सुन तो लिजे आप दिवेट छोड़के नहीं जाओं आपकी तरह पीट लिखा कर भागने लगा जनता नहीं दिखाता हूं अभी आप तो भाग रहा हूं भाग रहा हूं अपने जा रहा हूं अभी इसी जा रहा हूं कहा होगे अब सुन नहीं को रौन दिया कि कमल जो मालक्ष्मी का फूल है उसको रौन दिया एस तो रौन दिया अनुराग के बारी है आज भी मैं कहता हूं समाज के अंदर में जहाँ गरबड़ी होगी आब आज उठाई जाएगी चुनायाओ अगर गरबड़ी करेगा आज उठाई जाएगी अन्याई के खिलाब आज उठाएंगे उठाते रहेंगे हम जीते हैं हा रहें अन्याई होगा आज उठे के एक सवाती मालिवाज के आज नहीं उठी है एक सिकिन मैं बिल्कुल आपको मुका दे रहा हूं लेकिन लेकिन कुछ प्रश्टन है जो कि बहुत इंपॉर्टन है 240 सीट हमने आपको दी बननेशन बन एक्षन पर यूसीजी रिजर्विशन बन और महीला रिजर्विशन बिल्के क्या जब आप पार्टी की घडबंदन सरकार में यह फेसले मोदी सरकार ले पाएगी और यह नहीं ले पाएगी सवाल यह है कि कड़े और बड़े फैस्टे मोदी 3.0 कर पाएगा यह एक संशेमन में लोगों के आ गया है देखें ऐसा है कि NDA1 और NDA2 की जब सरकारे बनी उन्हीं सरकारों में 370 हटा उन्हीं सरकारों में 3 तलाक को हटाया गया उन्होंने बहुत स्पेसिफिक क्विश्चन पूछा है वन नेशन वन एलेक्शन पर आपको असपस्ट कर दूँ वन नेशन वन एलेक्शन पर पिछली सरकार ने पुरवराष्ट पती रामनात कोविंद के अंतरगत एक नित्रित्त में कमिटी बनाई और हमारी पार्टी न महीला आरक्षन पर हम सुनिए महीला आरक्षन पर हमारी पहली पार्टी है जन्ता दिर उनाइटेड जिसने बिहार में महीलाओं को नोकरी में 35% आरक्षन दिया था और सबसे पहली बार देश में पंचाईती राज में 50% आरक्षन दिया था और मोधी सरकार ने महीलाओं को संसंद में और विधान समा में जाने के लिए 33 प्रतिशा तारक्षिद दिया और को फ्रस्ट है आपका मेरा आप सबसे सवाल है कि कई कंस्टिट्यूंसी एसीवी ती जहां पे नोटा को सबसे आदा वोट दिया जहां पे ना आपकी सरकार जीती ना इंदौर की सीट जीत गई है प्रसवा को में नोटाके विशेए विधार पान साल के लिए रांवा केम पी6 साल के लिए अगनिवेर पर नोकरी जर्व 4 जाल के लिए आप बताये अगनिवीर के बैचाउट करेंगे वोडर 10 जी जब होगा करेंगे इनका मतलब यह कि अगनिवीर के पूरा खिलाफ है पूरा खिलाफ है यह उनका स्टैंड है मैं पहली बार ऐसा देख रहा हूं के स्टिति आपका कर दिया एक रोचक बात कहूंगा कि सनातन पर सनातन के विरोध में हिंदुत्तु के विरोध में कोई भी देश का पक्ष और विपक्ष ना बोले अगर जब आप बोलते हो तो हम लोगों को कष्ट होता है और मैं एक बात आप लोगों से भी कहना चाहते हैं मैंने कब वोट मांगा NAF wa'd का विडेंस को चुछ Wy 달 आप 큰 में कियं कि these में आप सब के सामने कहता हूं मैं टो मिनट में यहां सब चाना Collins कि एक बिढं़के गण्यारनी हो जाए है वीरेशिए कि कब वोट मांगा का सब वुदारन मिजिए देखे अमीश भाई ने उधारन दें अरो उधारन सुनने हैं आप शांती ओम शांती करिए पहले आप भीजिए आप देर बताइए तारीक बताइए समय बताइए मैं वीडियो फूटर निका आता हूं हमारी चाहे विचारधा जो भी हो एक सुआमीजी को बार बार लगातार अपमानित करना ये लगता है कि इस प्रकार की संस्कृती दिखाती है कि किस प्रकार से आप लोग हिंदू समाज के प्रती घ्रिना रखते को मौलाना होता तो मौलाना के साथ ऐसा और नहीं किया जाता ह बुस्षी बाव दूसरा अब आजकल आपने देखा होगा जब आप जनता का नहीं है तो हिंदू पर आज आरे हैं अनुराद बाभू बाव पंदिया पर आपने इस शो में कहा था जिस ने राम मंदिर जिस पाटी ने पनाने को फेसिलिटेट किया है मैं उसी के साथ खड़ा हूँ यह क्या होता है अब इन्होंने हमारे आगे का अजिंडा तो बता दिया आपने दो दिन से देखा है वीडियो जा रही है जहां पर कुछ महिलाएं कॉंग्रस के दफ्तर पर जाकर पूछ रही एक लाक रुपे कब मिलेंगे अब मुझे अपनी सरकारे में कंदेगे एक लाक रुपे कंदेगे? युझे पार या घर ताली जाते है लिएंगे एक рद रखा लग का फोन रख रख़ता है जहिंगे एक लाक रुपे अपनी सरकार में अगर हमारी सरकार आएगी अचा आप मैला गरी मेना पेखा दिया जाएगी अचा देखिए फिलाल आज के एडिशन में इतना ही लेकिन एक लाक रुपए कब देगी सपा और कॉंगरेस पार्टी जो मैला है उनके दफ्तर में पहुची हुई है इसका ऐलान जल्दी करना पड़ेगा ने तो भीर बढ़ती जाएगी पॉइंट नमबर वन पॉइंट नमबर टू आयोध्या हारने का बीजेपी को चिंतन मन्थन करना पड़ेगा और जरूर करना पड़ेगा और उत्तर ब्रदेश में क्या खेलुआ उसका भी चिंतन बीजे आना चाहिए कि देखिए हमारे तो पहले तीसी नमबर आते थे अब गलती से 90 आ गए है फिर 100 आ गए है तो हम 100 के उपर हम सोचेंगे सामने वाला जो है वो फेल हो गया है देखिए आपकी स्तिती बड़ी खराबती सामने वाला अभी भी आपसे बहुत आगे है इसलिए जो दाओ था वो जीता है कितना भी अब हिंदू हिंदुत्व कर ले लेकिन पीडिय का जब खेल आएगा तो हिंदुत्व हार ही जाएगा इसमें कोई दोराए नहीं है यूपी के लोग सबह रिजल्ट्स ने ये दिखाया है महारास्ट्र में भी ये देखने को मिला है फिल झाल